नमश्कार फ्यूचर रिश्मेश पे आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ सुमेट और पहला दिन हपते का पहला कारोबारी सत्र और इवेंट फुल वीकेंड के बाद बादारों में एक अच्छी रिकावरी और रिकावरी के बाद दिन के उपरी सरों के आसपास ही मार्केट काम काज कर ला है लोर लेवल से एक स्ट्रॉंग कमबैक मार्केट ने दिया कहां 22,200 के आसपास के लोज और 24,430 के आसपास के मौजूद अस्तर यानि के दिन के निचले सरों सरों रफली 215-220 अंकों के आसपास के रिकावरी मार्केट अलेडी दिखा चुका है तो एक बढ़िया रिकावरी निफ्टी में, लाइकवाई, सेंसिक्स और निफ्टी बैंक, अब्विस्टी बैंक, स्टार परफॉर्मर है, डेल हाई के आसपास काम काज कर रहा है, आधा परशन की बढ़त है निचलिस्तरों से यहां उससे एक अच्छी रिकावरी आई है और सेंसिक्स भी-ड.I के आसपास है, मिट-कैप स्मॉल कैप भी हरन निशान में आने की तयारी में है अल्मोस्ट हरे निशान में आने वाला है Mid Cap Index, 57-154 के जोन्स में, Small Cap हला किया आ चुका है हरे निशान में, 1.4 फीज़ी के आसपस की बढ़त है, Advanced Declined के लिहाज से चीज़े पहले से बहुत बेटर हुई हैं, अगर आप First Half के comparison देखेंगे तो Advanced Declined से ज़्याद हुए हैं, लेकिन बहुत पिछले एक से लेड़ घंटे में उसी रेंज के अंदर Advanced Declined है, 1200 share तीज़ी में और 1190 share जो की बिक्वाली के साथ कामकाज कर रहे हैं, तो है मारकेट्स में खरदारी, सेक्टोरल वाइस अगर देखा जाए तो आज IT है, बैंक स्पिशली, निफ्टी बैंक, फिनैंचल्स, मेटल, जहां से खरदारी है, रियल्टी एक परसेंट उपर, Capital Goods जो की Flat 2 Positive है, Flat 2 Negative Auto, Flat 2 Negative Oil and Gas, FMCG, यहां पर फोड़ा Flat 2 Negative कामकाज है, CPSC, आधा 1% नीचे कामकाज कर रहा है, आज हम बाचीत करेंगे आशीश बहेती जीसे, जोकि हम आसाथ मौझूद हैं, जिन से हम चर्चा करेंगे, मारकेट्स को लेकर, जिन से हम बाचीत करने वाले हैं, इंडिविजल स्टॉक्स को लेकर भी सस्ता ऑप्शन में हम आशीश चीश सा इडिटिफाय करवाएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ मारकेट्स में नंबर्स ऑप्शन के, 2400, 2400, 2400, 2400 के आसपास राइटिंग है, 2400, 2400, 2400 के आसपास पुट राइटर्स आपको दिखाई पड़ेगा, इस्पेशलिए 2400 और 2400 इन जोन्स के उपर आप नज़र रखेंगे, निफ्टी बैंक के नंबर्स थोड़े से इंप्रूव हुए हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी बैंक ने कम बैक दिया, तो 50-500 पे जो कॉल राइटर से वो अन्वाइंड कर गए हैं, 50-800, 51,000 के जोन्स पे आपको कॉल राइटिंग दिखाई पड़ेगी, इसके अलावा 50-800, 50-500 और 50,000 के जोन्स पे पुट राइटर, हीट मैप बियरिश है, लेकिन सिचुएशन उतनी खराब नहीं है, लॉंग 28, शॉट कवरिंग 58, 43 शॉट्स हैं, और करीब-करीब 52 आपको दिखाई पड़ेंगे, जो की अन्वाइंड होते वों दिखाई पड़ेंगे, लॉंग्स कहाँ पर हैं, जहां फास्टाफ हैं, आज वीकनेस थी, बहुत स्ट्रॉंग कम बैक है, वहाँ पर लॉंग्स हैं, वोल्टास 9 परसेंट उपर, जुबलेंट फूड 6 परसेंट, 9 परसेंट के आसपर स्टाल नंबर्स के बाद लगातार, सेकेंड जब की बाइंग, ग्लेनमाक फार्मा दो परसेंट उपर, बलामपोर चीनी दो परसेंट उपर, पेट्रोनेट करीब दो परसेंट की तेजी, पिरामल दो परसेंट, तीन परसेंट उपर नंबर से पहले, मनापुरम 2.5% उपर नंबर से पहले सेल 2.5%, कैंफिन होम, कोरो मंडल करीब 2.2% के आसपर तेजी यहां पर है बिक्वाली कहां पर है, बिक्वाली दिख रही है, आपको आज शॉर्ट्स पिल्डप है सन टीवी में, एस्ट्रल नंबर के बाद लगाता है दूसरे दिन, जबकि 6% नीचे जाइडस लाइफ करीब-करीब 4% नीचे, एउपी आई करीब-करीब 5% नीचे एक्षिडेंट नंबर्स के बाद, बालकृष इंडस्ट्री, 5% के आसपस का फॉल, भारत फोर्ष, 2 दो दिन की तेजी आद अन्वाइंडिंग, ABB, गोदेश कंजूमर, LKM, हालिया तेजी के बाद, थोड़ी बहुत अन्वाइंडिंग यहां पर भी दिखाई पड़ रह अच्छी रिकावरी निफ्टी बैंक निफ्टी में लोड लेवल से देखने मिली है और वो काफी स्ट्रेंट दे रहा है मार्केट को अगर अब स्टॉक स्पेसिफिक भी मूव देखेंगे तो मार्केट में बहुत अच्छी मिल रही है और लास्ट वीक की जो गिरावर थी स्ट्रॉक्षर में लग रहे हैं कि स्ट्रॉक्षर है 24,700 और 24,900 तक का जोनिया पर देखने में आने वाले कुछ सेशन्स में तो खरेदारी की सला रहे हैं जो स्टॉप लॉसस में मिंटेन करना है वह आज के डेलो का करीब का कैसे मिंटेन करे 24,250 के कैसे मिंटेन करें मैं ल बैंक निफ्टी का भी स्ट्रॉक्षर में बहुत अच्छा बनावा और जिससाब से बैंक निफ्टी प्लेजट है और रिकवरी दिखाई है वो काफी शांदार है तो बैंक निफ्टी में भी खरेदारी की सला है जो स्टॉप लॉसस में मिंटेन करना हूँ पचास जार ती तीन सो तक की चाल निफ्टी बैंक में बनते हो दिखाई बढ़ सकते हैं और निफ्टी में भी करीब तीन सो चार सौंग को कि आसपास का अपसाइड और खुलता होँ दिख सकता है आशीशर बान रहे है आशीशर अब इंडिविजुल स्टॉक्स में क्यों कि आज मिक्स ब है लेकिन उससे पहले एक अच्छा मोमेंटम आप इसमें देखने मिल रहा है और जिसले हफ्टे में बेस बन गया हो काफी इंप्रेसिव है हमने देखा आफ लेट टू इलर आटो मोबाइल में अच्छा मोमेंटम अलरी बन चुका है ओला के आई-प्यों के बाद तो यहां सब्सक्राइब का इंशॉरंस कम्रीज में हमने देखा एक अच्छा मोमेंटम बना हुआ है और सब्सक्राइब कर रहा है कि इसमें यहां से फ्रेश ब्रेक आउट देखने मिल सकता है तो इसमें खड़िदारी की चला है 695 का एक स्टॉप लास हुट लगाना है सब्सक्राइब करने का यहां से अच्छा मोमेंटम देखने मिल सकता है तो करेदारी की सलाह स्टॉप लास में मिंटेन करना है वह करीब करीब 2950 के कैसे मिंटेन करें 3050 3050 का पहला टागेट और 3120 के सेकंड टागेट के लिए शिराम फिनान्स में खरदारी की सलाह से अच्छा मिंटेन के लिए हजार एकसो बीस के दूसरे टागेट के लाब शिराम फिनान्स को लॉंग साइट पर देख सकते हैं HDFC Life यह दूसरा नाम है जहांपर आप खरदारी कर सकते हैं करीब और यह तीसरा नाम शिराम फिनान्स पहले आपकी स्क्रीन पर 3050 के टागेट के लिए HDFC Life 720, 735, 747 का अल टाइम हाई है, 695 के आपकी स्टॉप लॉस ले सकते हैं अब देखरें फ्यूचर एश्पेस और मार्केट्स में एक बढ़िया रिकवरी इनिचलिस तरह से देखने को मिली है और रिकवरी को मार्केट्स सो फार सस्टेन भी कर रहा है आगे देखते हैं कैसे काम काज़ दा लेकिन एज ओफ नौ मार्केट्स में बढ़िया अप मूव आता हूँ दिखाई पड़ा है लोवर मार्केट, लोवर लेविल से अब बाचीत कर लेते हैं कुछ जानकारों से या कुछ और माहसाद जो गेस्ट जोड़न उनसे भी अब माहसाद मेट्रोपोलिस हेल्थ केर की मेंजमेंट मौझूद है Q1 में कंपनी की आए 13% और मुनाफ़ा 7% बड़ा है बीटा में करीब 26% भी ग्रोथ देखने को मिली है नमबर्स और ग्रोथ आउटलूप पर बाचीत करने के लिए माहसाद कंपनी के CEO सुरेंदरन चिम्मन कोटिल सर मौझूद भी है सुरेंदरन सर नमशकार स्वागत आपकर कारकरम है पहले तो नमबर्स को लेके आपका एक व्यू चाहूँगा कि बहुत बेटर साइट पर नमबर देखने को मिलें चाहें कि यू ओन क्यू बैसिस पर देखिए हैं वाय वाय बैसिस पर और हाई मार्जिन साइट की जो प्रोडक्ट हैं उनकी तरफ से भी या प्रोडक्ट मिक्स जो है वो थोड़ा से बेटर साइट परफॉर्म करके गया है इस पारी तो क्या की हाईलाइट सार कामकाज कर रहा थे इस कौर्टर में तैंक यू सुमेत और गूड आप्टर नौन तो आल या व्यूर्स या हमारे लिए कौर्टर बहुत ही बहतर कौर्टर रहा है और 13.1% इस रेविन्यू ग्रोथ 21.2% इस बिटर ग्रोथ और 31.3% इस अमार्जिन ग्रोथ तो ओर आल बहुत ही अच्छा कौर्टर रहा है और अगे जाके भी इसका और भी मनलब इप्रोबंट होगा सारा पैरमेटर्स में और कौर्टर वान में खास करके हमारा जो ट्रू हेल्थ पोटफोलियो जो है या हमारा 28% ये और ग्रोथ है ट्रू हेल्थ है वेल्नेस प्लस इल्नेस बंडल पैकेजस है ये 28% ग्रोथ किया है और हमारा speciality जो है 14% ग्रोथ किया है और B2C segment आप देखो कि 18% ये और ग्रोथ है जिसमें से हमारा काफी revenue drive हुआ है और हमारा margin improvement भी जो B2C का ग्रोथ से भी हुआ है और true health और speciality packages का वाज़े से भी हुआ है आप बाकी जो numbers देखोगे आपका patient volume growth जो है हमारा साथ percentage रहा है quarter one में और six percentage जो revenue पर patients grow किया है और हमारा test volume जो है 10 percentage ग्रोथ किया है तो सारे KPI सारे matrices जो है अच्छा दिख रहा है quarter one में और आगे जाके और भी बहुतर performance करने के उम्मीद है सुरेंदर सर दो सवाल मैं एक साथ club करूँगा आपने जो बोला true health इसका सच में performance बहुत strong rise पारी तो क्या Q2 में ये performance carry होने की उमीद हम लगा कर चले one दूसरा revenue per patient क्योंकि per test आपने बोला बढ़िया numbers में आया लेकिन revenue per patient का number भी बहुत strongly अप्मूब लेके गया 6% के आसपास की improvement वहाँ पर भी आई है तो इसका अगर आप bifurification दे पाए कि किस तरफ से ये growth आई है तेक ये true health packages में कैसे ही हुआ है कि आपको पुरा consumers के लिए हमने scientifically curated packages दिया है और इसमें customers को भी commercial benefits है और ये सारा technology से enable किया है पुरा digital technologies और हमारा जो एब website वोगारे से enable किया है इसलिए overall 360 degree angle से आप देखोगे ते सारे चीसे जो करना चीए है जो true health package इस improve करने के लिए हमने सारे किया है तो last एक दो quarter में true health package के जो आप्टिक जो है काफी improvement होते जा रहे है और आगे जाके भी और भी इंप्रूव होने का chances है मैं आप पुरा उमीद है अभी 28 percentage ग्रोग किया है ये growth level जो है sustainable दिख रहे है अभी इ इंक्रीज किया है और ये 6 percentage में 2.5 percentage जो है आपका price increase जो आपनी किया है quarter 4 में उससे आया हुआ है और बाखी जो 3.5 percentage जो है वो आपका true health packages और speciality packages को mix improve करने के वज़े से हुआ है क्योंकि ये जो price hike है ये पूरा Q1 के अंदर reflect हो गया है या Q2 में भी सा कुछ impact जाता हो दिखाई पड़ेगा आपको पहला part दूसरा जो मैं you know city wise contribution देख रहा हूँ तो focus areas और seeding areas तो grow करी रहा है लेकिन अदर्स में बहुत strong growth हाई है ये क्या part है या तो देखें आपको true health package और speciality आगे Q2 में improvement होगा year on year growth जो है इस level पे higher level पे होगा आगे जाके वो continue करेंगे और हमारा जो tier 1, tier 2, tier 3 cities में जो है हमने काफी focus लगा है पिछले एक साल में labs लगाने के लिए है और हमारा center start करने के लिए हमने tier 2, tier 3 cities में काफी efforts लगा है उसका भी reflections हा रहा है अभी revenue में हमारा जो tier 3 cities का revenue है अभी 23 percentage total contribution revenue में वो 18 percentage grow कर रहा है so tier 3 cities and maybe beyond tier 3 cities हम लोग काफी अभी focus करेंगे और इधर का revenues drive करने के लिए कोशिश करेंगे because अब दीके tier 3 cities में अभी भी supply side shortage है अच्छा quality diagnostic, अच्छा quality medical services available नहीं है तो ये focus करने से tier 3 में हमारा काफी contributions बढ़ रहा है और focus cities का अपने बात कि हमारा five जो cities है जहां से major contribution of the revenue आता है which is Mumbai, Chennai, Surat, Rajkot, Bangalore हमारा focus cities है उधर हम लोग अभी 10 percentage grow कर रहा है और ये cities में true health और speciality का drive करने से और भी आगे revenue में improvement होगा Surindran sir, जो मैं पढ़ पा रहा हूँ कि आप लोग ने फोकस cities का expansion भी किया है शाहिद UP, MP, Assam, Tilangana state यहां पर भी आप अपना focus area बढ़ा रहे हो So by second half of financial year, कितने cities को आप इसमें cater कर लोगे? अभी हम लोग total 650 cities में operate कर रहा है पुरा हमारा metropolis का services 650 cities में country में और आगे अगले 12-18 मेने में ये जो 650 cities से 1000 cities तक लिके जाएंगे हम लोग इधा laboratory लगाएंगे या हमारा collection centers लगाएंगे ये सारे cities में तो इसमें जो expansions में जो है उतरपरदेश, मद्यपरदेश, आंधरा, तेलंगाना और आसाम काभी focus areas रहेंगे क्योंकि ये सारे states में जो है अभी metropolis का services अभी improve करने का काफी opportunity बड़ा cities में, you know, feeding cities में इप्रोव करने के लिए काफी opportunities है इसलिए ये चार्ज state जो है अभी इस साल के लिए strategy में हमने extra focus पे रखा हुआ है चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सरो इंदन सर हमारा साथ मौजूद रहने के लिए आशीश सर मेट्रोपॉलिस के चार्ट देखके कुछ दिखर है कि आपको जी, सुमिजी, ओवर और लगर आप diagnostics और पूरे pharma stocks देखेंगे तो अच्छा कासा momentum इन में बना हुआ है मेट्रोपॉलिस में अज उपर के तरफ एक अच्छा momentum बना होता है तो एकेस्सो के उपर ही खरदारी करने की सलारा है तो एकिस्सो के उपर आप खरदारी करके चल सकते हैं मेट्रोपॉलिस हेल्थ केर में सो फार flat, flat टू positive side पे काम कास कर harga था अ की ब्रेक комे वक्त हो गया, ब्रेक के ऒबार लौटते हैं आशी शर मौजूर रहेंगे, उनसे एक सस्ता उप्शन आइनिटिफाय करवाते हैं, ब्रेक्योस पार अब देरे फ्यूचर रिश्पेस और मार्केट्स में लो़र लेवल से एक रिकावरी और सस्टेनेबल रिकावरी आशी सर, सस्ता उप्शन क्या चोना आपने हैं, सुम जी, एक साइड इंडस्ट्रीज वापस पात्सों का जो इसका एक जोन है, वहाँ पर अप्रोच कर रहा है, स्टॉक में एक अच्छा कैसा गिरावर देखा हमने हैं, लिगने एक बेस बन गया है, फोरेटी है पास में, त सत्रा रुपए तक की सेकेंड टागेट्स एक ने मिल सकते हैं, तो पांसो दस की कॉल, चौदा और सत्रा रुपए के टागेट्स के लिए आप इसमें खरदारी कर सकते हैं, कई दिनों के फॉल के बाद, वापस कम बैक एक साइड दिखा रहा है, और अब पांसो दस की जो क आप पांसो दस की जो करेंगे, तो पांसो दस की जो करना रहा है, तो पांसो दस की जो करना चाहिए, और साथ तो वोल्टास, एफटो का टॉप गिनर है, क्या करें इन दोनों में? जी, सुमझ जी, जुबलिन फूर्ट के वर में बात करें तो यहां तो क्लिरली एक प्राइस और वोल्यूम ब्रेक आउट देखने मिला है, और पिछले अगर आप देखेंगे, 15-20 दिनों में एक अच्छा मोमिंटम स्टॉक में बना हुआ और जब से स्टॉक में 200 डेमा र जो स्टॉप लॉस है, मिंटेन करना है, इसमें हो 625 के करीब का है, जिनके पास भी लॉंग पोजिशन है, वर्टास में एक फ्रेश ब्रेक आउट है इन लेवल्स पे आज और स्टॉक में कहां से और जिए लॉड़ी 52 वीक आई के पास चल रहा है तो इसमें भी पोजिशन मिनाने की सलाह है, नमबस पे अच्छा एक रियक्शन दिया है स्टॉक ने, हमें लग रहा है जिससाब से प्लेश जैस 1620 तक का जोन दिखा सकता है, तो यहां से पोजिशन इन लेवल्स पर भी बनाई जा सकती है, जो स्टॉप लॉस में मिंटेन करना है, जो स्टॉप लॉ एक SL मेंटेन करके आप लॉंग साइड पर जा सकते हैं, एक बार आशी जड़ा पॉली कैब देखिए, कुछ कमेंटरी आई है और बहुत बेटर साइड पर कमेंटरी देखने को मिल रही है पॉली कैब की, और स्टॉक भी काफी समय से आउट अफ साइट है, तो लग रहा है क्योंकि इन लेवल्स पे अभी थोड़ी सी सेलिंग प्रेशर देखने मिल रही है, शॉट करने की सला नहीं है, लेकिन फ्रेश लॉंग 6700 के उपर ही खरीदने की सला रहेगी, 6700 के उपर खरदारी करने ये बाद सही है कि बिल्कुली स्ट्रॉंग कंसॉलिडेशन के अंदर स्टॉक अभी कामकाज कर रहा है, चले बहुत बहुत बशुक्रिया आशी सर्थ मौजूद रहने के लिए, और बाजार पर बाचीत करने के लिए, सबी शेयरों पर अपनी रा की उमीद लाकर आप चल सकते हैं, और इसके लावा सस्ता आप्शिन तोर पे उनको एक साइड बेटर लग रहा है, जिसके ओपर भी आप अधरवाइस लाउंग सेड़े पोजिशन रखिएगा, एक ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक के उस पार आशी शाफ के साथ मौजूद रहेंगे, सास बहुर, संसिक्स लेके, समस्कार. ब्रेक के साथ मौजद